श्रीअंग में ये परिवर्तन देखे गए। सारा शरीर पेट के भीतर धस जाए। धीरे धीरे अंग स्वस्थ हुए। उस दिन से भक्तों ने महाप्रभु को एक क्षण भी दूर रहना बंद कर दिया। एक शंकर पंडित नाम के भक्त थे, स्वरूप दामोदर जी ने उनको भी महाप्रभु की सेवा में लगाया। रात दिन महाप्रभु जी को घेरे रहते हैं भक्तगण, रात दिन गौर हरि रोते हैं। कभी गोपी भाव में आविष्ट हो जाते हैं, कभी राधा भाव में आविष्ट हो जाते हैं, कभी कृष्ण भाव में आविष्ट हो जाते हैं, कभी अपने नखों से पृथ्वी के ऊपर कुरेद के कुछ लिखने लगते हैं। उनकी अंगुली शत विकसित हो जाती है, रक्त निकल जाता है। महाप्रभु जी जमीन के ऊपर कुरेद के हाथ से लिखने लगते हैं। स्वरूप दामोदर आकर चरण पकड़ लेते हैं, मेरे नाथ क्या कर रहे हो? ललिता, मेरे प्रभु मुझे छोड़ के मथुरा चले गए ना, मैं पत्र लिख रही हूं, मेरा पत्र मेरे प्रियतम को दे आ, ब्रजवासी नहीं रह पाएंगे। हे नंद नंदन, मथुरा को त्याग के, द्वारिका को छोड़ के एक बार पुनः श्री वृंदावन आ जाओ। कभी मथुरा विरह में डूब जाते हैं, कभी भ्रमर गीत सुनते सुनते उद्धव गोपी संवाद, उद्धव और श्री राधा के संवाद में निमग्न हो जाते हैं, कभी युगल गीत, कभी गोपी गीत, रात दिन इन ग्रंथों को, इन पदों को सुनते हैं और रुदन करते हैं। एक दिन तो इतना मथुरा गमन का विरह हो गया, श्री महाप्रभु जी सवेरे से रात तक स्नान भी नहीं हो पाया, प्रसाद की तो कौन कहे। बार बार स्वरूप दामोदर राय रामानंद हृदय से लगाते हैं, महाप्रभु धीरज धारण करो, नहीं सखी चले गए चले गए चले गए, मैं ना रोक सकी, वो अक्रूर मेरे प्रियतम को ले गया। देखो जा रहे हैं, देखो जा रहे हैं, रोक ले रथ को, रोक ले, रोक ले रथ को। भागते हैं दरवाजे की ओर, भक्त लोग पकड़ ले। धीरज धारण करो ना, धीरज धारण करो, आप ऐसे करोगे सब भक्त मर जाएंगे, प्राण त्याग देंगे। कहीं नहीं गए श्री कृष्ण, आपके निकट हैं। वो अक्रूर तो मथुराधीश को लेके गया है। महाप्रभु जी वृंदावन परित्यज्य पादमेकम न गच्छति। श्याम सुंदर वृंदावन छोड़ के कहीं नहीं गए, वृंदावन में ही है। अच्छा, वृंदावन में ही है, वृंदावन बिहारी वृंदावन में ही है, तो ललिता मुझको दर्शन करा दे।
विशाखा मुझको दर्शन करा दे। दरस बिन दुखन लागे नैन, दर्शन के बिना मेरे नेत्र दुख रहे हैं ललिता। दरस बिन दुखन लागे नैन, जब से तुम बिछुड़े पिय मेरे, कबहु न पायो चैन। दरस बिन दुखन लागे नैन, विरह कथा कासों कहूँ सजनी, भई छमासी रैन। मीरा के प्रभु कबर मिलोगे, दुख में टन सुख then. दरस बिन दुखन लागे नैन। कहीं नहीं गए, आ जाएंगे। दो दिन की कह के गए हैं ना, दो दिन की कह के गए हैं ललिता, दो दिन की कह के गए हैं। दो दिन में नहीं आए तो यमुना में कूद के प्राण त्याग दूंगी। हाँ हाँ, दो दिन तो हो जाने दीजिए, आ जाएंगे, धीरज धरिए। अच्छा आ जाएंगे ना, आ जाएंगे, आप विश्राम करो। फिर स्वरूप दामोदर राय रामानंद महाप्रभु को विश्राम करा देते हैं। फिर गंभीरा में महाप्रभु अचेत होके पड़ जाते हैं। आज तो स्वरूप दामोदर राय रामानंद गोविंद शंकर पंडित सब लोग दरवाजे पर ही सोए। महाप्रभु को बहुत विरह हो रहा है। दीपक की शिखा कुछ कम कर दी थी, द्वार पे आके बैठ गए थे। थोड़ी देर को लगा महाप्रभु जी को तंद्रा आ गई है। थोड़ी देर को इनको भी झपकी लगी। तभी थोड़ी देर बाद अब ऐसे लेटते थे कि महाप्रभु के चरण दिखते रहे। महाप्रभु कहीं उठकर चले तो नहीं गए, चरण तो दिखते थे, लेकिन भीतर से घर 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 की आवाज आ रही थी। उसी समय गोविंद भीतर गए, देखा महाप्रभु जी बैठे हैं, अंधेरे में दिख नहीं रहा था। उसी समय दीपक जोड़ा और जो दीपक का प्रकाश हुआ, जो देखा, हे भगवान ये क्या हो रहा है। स्वरूप दामोदर जी को कहा, रोकिए महाप्रभु जी को, क्या कर रहे हैं महाप्रभु जी। महाप्रभु जी उस समय गंभीरा की दीवारों से अपना मुख रगड़ रहे हैं, कृष्ण हे कृष्ण हे कहते हुए गंभीरा की दीवारों से अपना मुख रगड़ रहे हैं।
माथा छिल गया है, नासिका होठों से रक्त बह रहा है, कपोल छिल गए, हाथ छिल गया, सारा शरीर गंभीरा की दीवारों से रगड़ रहे हैं। कृष्ण है, जो भक्तों ने देखा पकड़ लिया, सारा शरीर रक्त में लथपथ। हे ना, सिर पीट पीट कर रोने लगे। अरे हम क्यों सो गए? महाप्रभु बार बार कृष्ण विरह में पागलों की तरह दीवारों से सिर पीट रहे हैं। मिला दे, दो दिन हो गए नहीं आए, मर जाऊंगी, मरिबो मरिबो, निश्चय मरिबो मरिबो। अरे ललिता जहर ला के दे दे, जहर ला के दे दे, गले में फांसी डालकर यमुना में कूद जाऊंगी। नहीं आए, तू तो कहती थी दो दिन में आ जाएंगे, नहीं आए। मरिबो मरिबो, निश्चय मरिबो मरिबो, कृष्ण है, कृष्ण है, कृष्ण है। कहते कहते अचेत हो गए। स्वरूप दामोदर ने हाथों को पकड़ा, सारा मुख लथपथ रक्त में, शरीर हाथ पांव उधर। संध्या तक जाके महाप्रभु जी के नेत्र खुले और फिर अपने अंगों को देखा। अरे ये सब चोट कैसे लग गई, ये सब अंग क्षत विक्षत कैसे हो गए? स्वरूप दामोदर जी ने कहा, महाप्रभु ये सब हमारे कारण हुआ है। हमको भोजन ज़्यादा प्यारा था, नींद ज़्यादा प्यारी थी, अपने प्राण वल्लभ प्रभु को छोड़ के चले गए, क्या हुआ? महाप्रभु जी ने कहा, ललिता रात को वंशी बजी थी, रात को वंशी बजी थी ना, तुम द्वार बंद करके चले गए, मैं द्वार खोल रही थी कुंज का, द्वार नहीं मिल रहा था, बस उसी के कारण लगता है दीवार से मुख का घर्षण हो गया। रात को बंशी बजी थी ना, तुमने भी सुनी थी ना, देखो अभी भी बज रही है ना बंशी, देखो मेरे कानों में ध्वनि आ रही है, वंशी बज रही है, बुला रहे हैं प्रियतम। ललिता तैयारी हो गई है रास की, मुझको ले चल, ले चल ललिता, ले चल, श्याम सुंदर बंसी बजा रहे हैं, प्राण निकल जाएंगे। बंसी नहीं बज रही, रात को रास होता है। महाप्रभु जी धीरज धारण करो, सो जाओ, रात को रास होता है। आपने कल से प्रसाद नहीं पाया है, हम सबने भी नहीं पाया है, प्रसाद पी, प्रसाद पाइए महाप्रभु जी। अच्छा तो रात को रास में ले चलोगी ना मुझे? हाँ लेके चलेंगी, आप धीरज धारण करो।
जैसे तैसे महाप्रभु जी को प्रसाद कराया। फिर नाम कीर्तन सुनते अचेत अवस्था को प्राप्त हुए। फिर अगला दिन सवेरा, भक्त लोग चर्चा करते हैं महाप्रभु को कैसे सांत्वना दी जाए। राय रामानंद जी ने कहा, आप गोपी गीत गीत गोविंद मत सुनाइए। बोले महाप्रभु मुझसे बार बार गोपी गीत सुनाने को कहते हैं, भ्रमर गीत, आप विरह के गीत मत सुनाइए, महाप्रभु कहें तो भी मत सुनाइए, कोई और लीला सुनाइए, महाप्रभु का चित्त हल्का हो, विरह की बात मत करिए उनके आगे। अच्छा तो ठीक है। अगले दिन आए, महाप्रभु जी भजन कर रहे थे। सुनाओ स्वरूप दामोदर। स्वरूप दामोदर महाप्रभु जी की गोचारण लीला सुनाने लगे। गोचारण लीला बड़ी मधुर लीला, विनोद की लीला, हास परिहास की लीला। कैसे दाऊ जी के गले में हाथ डाल के आगे गाए पाछे गाए, इत गाए उत गाए। गोविंद को गायन में बसवोई भावे है, गायन चराय लावे, गायन में सचू पावे, गायन के हेत गिरी कर ले उठावे है। गायन में सचू पावे, गायन की खुर रज अंग लपटावे है। छीत स्वामी गिरधारी विठलेश बबूधारी, ग्वारिया को वेशधर गायन में आवे। ललिता, श्याम सुंदर कहाँ गौचारण को गए हैं? महाप्रभु जी, ठाकुर जी, गिरिराज जी गए हैं गौचारण के लिए। गिरिराज जी गए हैं, गिरिराज जी गए हैं। कहते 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 पुनः समाधि में चले। अब समाधि में दर्शन हो रहा है। श्याम सुंदर गिरिराज जी के शिखर पे खड़े होके बंसी नाद कर रहे हैं। श्रीमन महाप्रभु जी कहने लगे, देखो अरे गिरिराज शिखर पर बंसी बजावत श्याम, सुन ललिता गिरिराज शिखर पर बंसी बजावत श्याम, सखी मेरो प्राण जीवन धन, रटत किशोरी जी को नाम, मैं गिरिराज जी जाऊंगी। और महाप्रभु जी हा गिरिराज हा गिरिराज कहते गंभीरा से भाग। इतनी द्रुत गति से भक्त लोग पकड़ नहीं पाए। महाप्रभु जी भागते चले गए, भागते चले गए। द्रुत गति से श्रीमन महाप्रभु जी भागे जा रहे हैं, भागे जा रहे हैं। और उस समय चलते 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 टोटा गोपीनाथ के सामने जो चटक पर्वत विराजमान है, श्रीमन महाप्रभु जी उस चटक पर्वत को देख करके हा गिरिराज हा गिरिराज कहते अचेत होकर के उस धूल के पर्वत पर जाकर के लेट गए। उस चटक पर्वत के भीतर गिरिराज जी की भावना करते हैं, लोट पोट हो रहे हैं गिरिराज पर्वत पर। और उस समय महाप्रभु जी के कंठ से घर घर की ध्वनि हो रही है। आज आंखों से अश्रु की जगह रक्त की बूंद निकल रही है। स्वरूप दामोदर राय रामानंद महाप्रभु जी को आगे घेरते हैं। नाम सुना करके भी चेतना प्राप्त नहीं हो रही। चटक पर्वत के ऊपर लोटपोट हो रहे हैं, कृष्ण है कृष्ण है कहते हुए घर घर की आवाज आ रही है। एक एक रोम रोमावली खड़ी हो गई है, एक एक रोम से रक्त की बूंदें बाहर आ रही हैं, घर घर करके गले से रक्त बह रहा है। भक्त लोग पागल हो गए, किस प्रकार महाप्रभु को सांत्वना दें। बहुत देर तक कान में कृष्ण है कृष्ण है कृष्ण है कृष्ण है कृष्ण है, सचेत हो महाप्रभु सचेत हो, कृष्ण है कृष्ण है। अब बहुत देर चटक पर्वत पर पड़े पड़े धीरे धीरे चेतना आई। बालुका झाड़ रहे हैं, रक्त की बूंदों को पूछ रहे हैं। स्वरूप दामोदर राय रामानंद चरण पकड़कर विलाप कर रहे हैं, गौर धीरज धारण करो, आप ऐसी लीला करोगे हम भक्तों से सहन नहीं होगा, हमारा हृदय फट जाएगा। महाप्रभु जी कहते हैं, अरे दामोदर तुमने मुझको कहाँ बुला लिया? श्याम सुंदर ने वंशी बजा के मुझे गिरिराज जी बुलवाया था और देखो गिरिराज पे खड़े होके वंशीनाद कर रहे थे और श्याम सुंदर की वंशी से आकृष्ट होके सब गोपियां भाजी जा रही थीं। मैं भी गिरिराज पर अपने श्याम सुंदर की वंशी सुन रही थी। कैसी शोभा थी ललिता गिरिराज की। हंताय मद्रिर्बला हरिदास वर्यो यद राम कृष्ण चरण स्पर्श प्रमोद मानम तनोति सहगो गणयोस्तयोर्यत पानीय सूयवस्कंदर कंद मूलई। वो गिरिराज कितने सुंदर हैं, कितने पावन हैं, कैसा सुंदर वंशीनाद हो रहा था। तुमने मुझे यहाँ क्यों बुला लिया, क्यों मुझको गिरिराज से वापस लौटा लिया? स्वरूप कहते, मेरे प्रभु आप जहाँ हो वहीं वृंदावन है, वहीं गोवर्धन है, वहीं राधा कुंड है। पुनः किसी प्रकार महाप्रभु जी को लेकर के आए, फिर महाप्रभु जी को किंचित प्रसाद कराया, किसी प्रकार महाप्रभु जी को शयन कराया।
पुनः सवेरे महाप्रभु जी उठे हैं, फिर भक्त लोग घेर के बैठ गए। आज सवेरे से हट कर रहे हैं, मेरा श्रृंगार कर दो, रास में जाऊंगी, मेरा श्रृंगार कर दो। ललिता मेरा लहंगा कहाँ है, ललिता मेरी चुनरी कहाँ है, टीका ले आओ, नथ ले आओ, मुझे मेहंदी भी नहीं लगाई, महावर भी नहीं लगाया, आज पूर्णिमा है ना, रास का दिन है, मुझे सजा दो ललिता, देर हो जाएगी। श्रृंगार कर देंगी, अभी समय है, रास तो रात्रि को होगा ना, हम आपको लेके चलेंगे अभिसार के समय। अच्छा तो श्रृंगार ले आओ। फिर थोड़ी देर बाद अपने आप भाव में परिवर्तन हुआ। अरे नहीं नहीं ललिता, ये टीकानत लहंगा ये मेरा श्रृंगार नहीं है, तो कौन सा श्रृंगार धारण करोगी आप? बोले कानू आमार परशमणि, कानू आमार परश
परशमणि,
कानू कृष्ण ही मेरी मणि है, मेरे आभूषण हैं। आभूषण नहीं पहनोगी आप? पहनूंगी। कानू आमार परशमणि, कानू
कानू आमार परशमणि,
परश नैनेर भूषण रूप दर्शन, नैनेर
नयने भूषण रूप दर्शन,
रूप कानेर भूषण नाम श्रवण,
कानेर भूषण नाम श्रवण,
कानो आमा परशमणि
कानू आमार परशमणि,
परश हस्तेर भूषण पाद सेवन,
हस्तेर भूषण पाद सेवन,
जीभाभूषण नाम रटन,
जीवाभूषण नाम रटन,
कानो आमार परशमणि का आमार पर।
कानू आमार परशमणि,
और की श्रृंगार बाकी आछे की सिंगार बाकी आछे, कृष्ण हार पड़ियाछी गरे, कृष्ण हार पड़ियाछी गरे, कानो आमार परशमणि कानो।
आछे कृष्ण हार परियाछि गरे, कानो आमार परशमणि।
नाम श्रवण मेरा कानों का भूषण है, कृष्ण चरण स्पर्श हाथों का भूषण है, मेरी नैनों का भूषण कृष्ण दर्शन है। ललिता इसी श्रृंगार से मुझको सजा दे। आज ले चलेगी ना? हाँ हाँ, आज जल विहार है, रास विहार है, आपको ले चलेंगी, पर आप विश्राम करो ना। महाप्रभु जी संध्या कुछ प्रसाद लेके पुनः विश्राम कर गए। पुनः रात को सब भक्त लोग भी इस प्रकार महाप्रभु को घेर के लेटे हैं कि महाप्रभु जा नहीं सकते। लेकिन जब महाप्रभु को आवेश होता है तब पता नहीं पड़ता महाप्रभु कौन मार्ग से गए हैं। और इन भक्तों को भी जागते जागते कई कई रात बीत गई है। मनुष्य शरीर है, उस रात फिर झपकी लग गई। थोड़ी देर बाद नेत्र खोले, गोविंद ने दीपक जोड़ के देखा, अरे महाप्रभु जी नहीं है। पुनः दीपक लेकर के दौड़े जगन्नाथपुरी में, श्रीमन महाप्रभु जी नहीं दिखाई देते। उस रात महाप्रभु जी अर्धरात्रि के समय उठे थे और उनको रास विहार जल विहार की भावना हुई थी। उस समय सबको लांग करके समुद्र तट पर भागे थे, हा कृष्ण हा कृष्ण कहते, और नील रंग का समुद्र उनको नील यमुना के रूप में दिखा था। और महाप्रभु जी कृष्ण है कृष्ण है कहते समुद्र में कूद गए। कौन था उठाने वाला? समुद्र में बहते रहे, अचेत पड़े हैं, कृष्ण है कृष्ण है कृष्ण है। समुद्र की लहरों से बहते बहते पुरी से मीलों दूर, जगन्नाथपुरी से मीलों दूर समुद्र में बहते बहते कोणार्क बहते बहते आ गए। सूर्य मंदिर के निकट समुद्र में आधी रात का समय, उसी समय कोणार्क में रात को एक मछुआरा मछली पकड़ने गया था। उसने जाल बिछा रखा था। संयोग से बहते बहते उसके मछली के जाल में महाप्रभु का देह आ गया था।
उसने तो सोचा था लगता है आज कोई बहुत बड़ी मछली, कोई बहुत बड़ा जीव जाल में फंस गया है, बहुत आमदनी होगी। लेकिन जैसे ही उसने जाल को खींचा था, खींच नहीं रहा था। जैसे ही जाल को खींचा था और खींचते खींचते लेके आया था, उसे तो पता नहीं था गौर हैं। रात के अंधेरे में छू के देखना चाहता था कौन जीव, लेकिन जैसे महाप्रभु के अंग को छुआ, उस मछुआरे के भीतर कृष्ण प्रेम का प्रकाश हो गया और समुद्र तट पर कृष्ण है, कृष्ण है,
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 कृष्ण है, कृष्ण है।
वो मछुआरा पागलों की तरह कृष्ण है, कृष्ण है, कृष्ण है। और इतना पागल की जाल वहीं छूट गया, पागलों की तरह कोणार्क समुद्र तट पर नाच रहा था, नाचते नाचते इधर उधर भाग रहा था। इधर भक्तों ने देखा महाप्रभु गंभीरा में नहीं है, उन्हें दीपक लेके जगन्नाथपुरी में डोल रहे थे, लेकिन महाप्रभु कहीं नहीं दिख रहे थे। रो रो के पुकार रहे थे, हे गौरांग कहाँ हो, महाप्रभु जी कहाँ हो, अपने भक्तों की सुध लो, हम आपके विरह में प्राण त्याग देंगे। हे गौरांग, हे चैतन्य, हे गौर, हे प्राण धन कहाँ हो। ढूंढते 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 समुद्र के किनारे किनारे कोणार्क तक स्वरूप दामोदर आ गए। पूरी पूरी को खोजा, एक एक मंदिर मठ को खोजा, फिर समुद्र के किनारे किनारे तभी सामने से वो मछुआरा आता दिखाई दिया। पागलों की तरह कृष्ण है, कृष्ण है, कृष्ण है, कृष्ण है कहते, कभी लौटता था, कभी नाचता था, कभी गिरता था। स्वरूप दामोदर जी राय राम राय रामानंद, देखो इसको, इस मछुआरे को। राय रामानंद जी ने कहा ये तो मछुआरा है। स्वरूप दामोदर जी ने कहा ये कृष्ण नाम की मस्ती बिना गौर की कृपा के मिल नहीं सकती।
जरूर इस मछुआरे का हमारे प्रभु से संपर्क हुआ है। उस मछुआरे के पास गए स्वरूप दामोदर, अरे भैया ये तुम कृष्ण है कृष्ण है कब से कर रहे हो, तुम्हारी ऐसी दशा कैसे हो गई? वो कृष्ण है कृष्ण है कहते पागल हो रहा था। क्या हुआ? अरे मुझको लगता है कोई व्याधि हो गई। क्या व्याधि हो गई? कब से तुम्हारी ये दशा हो गई? कब से नहीं हुई? आज कोणार्क रात को गया था मछली पकड़ने के लिए, रोज जाता हूं, आज जाल में कोई विचित्र प्राणी फंसाया। मैं तो प्रसन्न हो रहा था, लेकिन जाने उस जाल में कौन वस्तु है, छूते ही मेरे भीतर पागलपना, कृष्ण है कृष्ण है। अरे भैया तुमने कृष्ण देखे हो तो मिला दो, तुम कृष्ण को जानते हो क्या? स्वरूप दामोदर ने कहा कौन वस्तु जाल में आई, कहां है वो वस्तु? वही समुद्र तट पर छोड़ा आया, उसके भीतर तो कोई तेज है, कोई ऐसी वस्तु है जो छुएगा पागल हो जाएगा। कहां जा रहे हो? किसी ओझा के पास जा रहा हूं, लगता है सिर पर कोई भूत प्रेत सवार हो गया है। स्वरूप दामोदर जी ने कहा भूत प्रेत नहीं सवार हुआ, तुझे गोलोक का परम धन मिल गया है बिना मोल के, बिना मोल के मणि मिल गई है। भैया बता दे कहां है। इशारा कर दिया। उस समय भक्त लोग जो पहुंचे तो देखा जाल में कोई मछली नहीं है, कोई जीव नहीं है। महाप्रभु जी दीर्घाकार शरीर, सारे शरीर का अंग समुद्र के नमक के जल से गल गया है, सफेद सफेद झाग सारे शरीर पे हैं, शरीर की अस्थियां खुल गई हैं, नेत्र ऊपर चढ़े हुए हैं, एक केवल चर्म ही चर्म दिखाई देती है। भक्त लोग व्याकुल हो गए, उठाने की अवस्था में भी नहीं था। जहां से महाप्रभु का अंग छूते हैं लगता था गल के शरीर गिर जाएगा यहां से। कैसा आवेश! पुनः सबने घेर के नाम कीर्तन किया। स्वरूप दामोदर पुनः कान में नाम सुनाने लगे, हे गोविंद रास बिहारी, श्याम सुंदर गिरधारी, नंद नंदन मदन मोहन, राधा दामोदर, राधा रमन, राधा श्याम सुंदर, हे गोकुलानंद, हे मधुसूदन, हे कृष्ण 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 कृष्ण। सारी रात अचेत पड़े रहे। कहीं सवेरे जाके कुछ सुध आई। सारे शरीर रज में सना है, बालू में सना है। भक्तों ने बालू को पोंछा है, महाप्रभु के गीले वस्त्र बदले हैं। कहीं सवेरे चेतना आई, तब महाप्रभु जी ने अपने आप को कोणार्क समुद्र तट पर पड़े देखा। अरे मैं यहां कैसे आ गया? स्वरूप दामोदर ने कहा, हे नाथ, हमारा अपराध है, आपको क्या हो गया था? अरे ललिता, स्वरूप दामोदर जी को देखते ही ललिता जी का आवेश होता। अरे ललिता, आधी रात के समय वंशी बजी थी, तू कहती थी ना आज रास विहार होगा, श्याम सुंदर ने आज जल विहार किया, गोपियों ने बड़ी सुंदर नौका का निर्माण किया था, मेरे प्रियतम मेरी प्रतीक्षा कर रहे थे, हाथ बढ़ा के मुझे नौका में बिठाया और फिर हम दोनों राधा श्याम एकासने सेजे छे भालो। ओ राधा श्याम एकासने सेजे छे भालो।
राधा
राई আমাদের হেম বরণী শ্যাম চিকন কালো। ओ राई আমাদের हेम बरनी श्याम चिकन।
राई আমাদের हेम बरने श्याम चिकन कारो।
श्याम सुंदर ने मुझे नौका में बिठाया और कैसी शोभा थी यमुना पुलन की। ललिता विशाखा आदि जत सखी गण, नाचय घूरी घूरी आनंद मगन। चारिदिके सखीगण नेचे नेचे जाए, माझे नेचे नेचे चले राधा श्याम राय। আমাদের राधा श्याम राय, আমাদের राधा श्याम राय, राधा श्याम राय, राधा श्याम राय, कृष्ण है। फिर मूर्छित। फिर भक्त किसी प्रकार महाप्रभु जी को लेके आए। इन लीलाओं का एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, तीन दिन नहीं, बारह वर्ष इसी रस में गोते खाए हैं। स्वयं श्री कृष्ण राधा प्रेम राधा विरह के ताप को झेल रहे हैं, पर नहीं झेल पाए ना। ऐसा तो कहीं नहीं लिखा कि राधा को श्री कृष्ण के प्रेम में ऐसा उन्माद हुआ हो। श्री राधा की कितनी सामर्थ्य कि सारे प्रेम विकारों को हृदय के भीतर दबा गईं, पी गईं। पर जब कृष्ण राधा बने, राधा रानी का भाव लेके, तो ठीक कहा था उस समय गोलोक में श्री जी ने कि आपसे नहीं झिलेगा, वो राधा का ही कलेजा है जो कृष्ण विरह को सहन कर सकती है, आप नहीं झेल पाएंगे। ये एक दिन दो दिन नहीं, प्रतिदिन ये लीला हुई है। इस लीला का वर्णन करने में ब्रह्मा शंकर जी असमर्थ हैं।
कितना कोई लिख पाया, प्रतिदिन ये लीला हुई। इसी गंभीरा में महानुभावों का कहना है, महाप्रभु जी के मुख से शिक्षाष्टक प्रकट हुआ। चेतो दर्पण मार्जनम भव महादावाग्नि निर्वापणम श्रेयः कैरव चंद्रिकावतरणम विद्यावधू जीवनम आनंदाम्बुधिवर्धनम प्रतिपदम पूर्णामृतास्वादनम सर्वात्म संपनम परम विजयते श्री कृष्ण संकीर्तनम। कृष्ण संकीर्तन करते हैं, श्लोक को महाप्रभु गाते हैं। नाम नाम कारी बहुधा निज सर्वशक्तिस्तत्र अर्पिता नियमिता स्मरणेन काला एतादृशी तव कृपा भगवन ममपि दुर्देवम मीदृशम मीहा जनी नानुरागः। कभी गाते हैं तृणादपि सुनीचेन तरोरपि सहिष्णुना अमानिना मानदेन कीर्तनीय सदा हरि न धनम न जनम न सुंदरीम कविताम वा जगदीश कामये मम जन्मनि जन्मिन्श्वये भवताद भक्तिर्हेतुकी तवई। हे नंद नंदन, न धन चाहिए, न जन चाहिए, न सुंदर स्त्री चाहिए, न कविता चाहिए, न और कोई संसारिक वस्तु चाहिए। देनी है तो केवल अपने चरण कमलों की अहेतु की प्रेमा भक्ति प्रदान करो। अयि नंद तनुज किंकरम पतितम माम विषमे भवाम्बुधे कृपया कृपया तब पाद पंकज धूली सदृशम विचिंतये। हे नंद नंदन, मैं इस विरह सागर में डूब रही हूं, अपने चरण की धूली मुझको बना लो। कवि कहते हैं नैनम गलदश्रुधारया वदनम गदगद रुद्धया गिरा पुलकैर्निचितम वपु कदा तब नाम ग्रहणे भविष्यति। हे नंद नंदन, तुम्हारे प्रेम में मैं कब पागल हो जाऊंगी। नैनम गलदश्रुधारया। कवि चित्कार मार रोकर कहते हैं युगायितम निमेषेण चक्षुषा प्रावृषायितम शून्यायितम जगत्सर्वम गोविंद विरहेण में। हे नंद नंदन, युगायितम निमेषेण, आपके बिना एक निमिष काल का वियोग मुझको युग के समान लगता है। चक्षुषा प्रावृषायितम, मेरी आंखों में लगता है वर्षा ऋतु आ गई है, वर्षा ऋतु की तरह आग बहती है। युगायितम निमेषेण चक्षुषा प्रावृषायितम शून्यायितम जगत सर्वम। हे गोविंद, तुम्हारे बिना ये सारा जगत शून्य लगता है गोविंद विरहेण में। कभी कहते हैं आशिलस्य वा पादरताम पिनष्टु माम अदर्शनान मर्महताम करोतु वा यथा तथा विदधातु लंपटो मत प्राणनाथस्तु स एव नापरः।
हे ललिता, भले श्याम सुंदर मुझे अपने कंठ से आलिंगन करें और भले दर्शन न देकर मुझे अपने विरह में तड़पा के मार डाले, भले मेरे सामने किसी और रमणी को स्नेह करें, पर हे ललिता, हे विशाखा, नंद नंदन के अतिरिक्त और कोई मेरा नाथ नहीं है। इस राधा के नाथ तो केवल श्याम सुंदर हैं। और कृष्ण है कृष्ण है कहते मूर्छित हो जाते हैं। ये महाप्रभु के मुख के आठ श्लोक, इनकी अनंत व्याख्या है। गंभीरा में महाप्रभु के मुख से इन श्लोकों का उच्चारण हुआ है। अचेत अचेत अचेत। और इधर शची मैया नवद्वीप में एक दृष्टि उधर भी करे, वो गौर शून्य ग्रह जहां विष्णु प्रिया गौर वियोग में अचेत पड़ी रहती हैं। शची मैया रोते रोते अंधी हो गई हैं। अब वो प्रायः लेटी रहती हैं, अब उनसे जोर से रोया भी नहीं जाता। बस कोई जब उनको गौर की स्मृति कराता है विकल हो जाती हैं, नहीं रहा जाता तो द्वार पर जाकर बैठ जाती हैं। सत्तर वर्ष की आयु हो रही है, शरीर जर्जर हो गया। सब भक्त लोग समय समय पर दर्शन करने आते हैं। एक दिन शची मैया ने स्पष्ट रूप में कह दिया, अब मुझसे गौर विरह नहीं सहन हो रहा। रात्रि के समय मुझे गौर का दर्शन हुआ है, मैंने गौर को कह दिया।